Hi guys, Vivek this side and watching Educative VK. तो यार आज की इस वीडियो में हम लोग थोड़ा डाउट को डिस्कस करेंगे, काउंसलिंग से रिगार्डिंग जो डाउट्स है। पिछले वाले वीडियो में बहुत सारा कमेंट आया है, ठीक है, उसका रिगार्डिंग बहुत सारा कन्फ्यूज़न है बच्चों के अंदर, आप सब के अंदर, तो उसको क्लियर करेंगे। काउंसलिंग से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट बात करेंगे। जेईई मेन वालों का डर हो गया यार, अभी तो मेंस हुआ नहीं है कंप्लीट, काउंसलिंग शुरू हो जाएगा वेब जी का, तो हम लोग क्या करेंगे, कैसे करेंगे, क्योंकि बहुत सारे जेईई मेन कैंडिडेट्स भी रहते हैं, सबके लिए बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना अच्छा से डाउट क्लियर करने के लिए, और कुछ भी डाउट होता है तो फिर कमेंट करियो, क्या है, टेंशन की बात नहीं है। और चैनल पे नया हो तो यार याद से सब्सक्राइब मारो, अपने हाथ से पंजा, पंजा नहीं मीन्स उंगली को मारो और सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो याद से, ठीक है, अपडेट्स एकदम तुरंत पाने के लिए, because इस चैनल पे अपडेट्स आपको ऑफिशियल स्टेटमेंट के साथ एकदम अपडेट्स क्लियर मिलता है, कोई फेक नहीं। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला बात, लास्ट वाला वीडियो में मैंने डेट बताया, ऑफिशियली स्टेटमेंट डिक्लेयर हुआ सेवेंथ अगस्त, वो बता दिया। चलो प्रॉब्लम हुआ क्या, जैसे आया सबका, मैंने उसमें बताया था कि आपको डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लेना, आपका काम अभी यही है। मैंने बताया दो काम, एक तो यार कॉलेज लिस्ट प्रिपेयर कर लो अपना, क्या क्या आपको डालना है, क्या ब्रांचेस आपके लिए प्रेफरेबल है। दूसरा अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी करो। अब प्रॉब्लम बच्चे का बहुत, भैया डॉक्यूमेंट कैसे करे, ये करे वो करे, अरे यार मैंने पहले बहुत पहले सब कुछ बता दिया है, मेरे चैनल पे आप देख रहे हो, कभी थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा काम कर लो यार, मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाओ, दिखेगा बगल में जेई सॉरी WBJEE का प्लेलिस्ट में जाओ, हर चीज़ जो भी WBJEE से रिलेटेड है, अगर वो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड बोलो, tfw से रिगार्डिंग बोलो, सब वीडियो आपको बगल में मिल जाएगा। tfw के लिए भी है, डॉक्यूमेंट से अच्छा से बताए यार, कमेंट करते हो, कमेंट में मैं कितना बता पाऊँगा, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया तो बाद में आपको बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, तो देख लो थोड़ा टाइम निकाल के, ज़्यादा लंबा भी नहीं है, ठीक, क्लियर हो जाएगा। अदर स्टेट वाले हो तो भी देखो, उसके लिए भी मैंने बना दिया है, क्लियर हो जाएगा। तो देखोगे नहीं तो फिर बोलोगे भैया आपने बताया नहीं, तो ये तो सही बात नहीं है ना, देख लिया करो। आज प्रॉब्लम है जेईई मेन वालों का, उसको डिस्कस करना, और थोड़ा काउंसलिंग का जो डाउट है, क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने काउंसलिंग के ऊपर एक बताया था कि डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग हट सकता है, आपको याद होगा, ये वीडियो में मैंने बताया था, क्योंकि इस बार का काउंसलिंग चेंज हो सकता है, क्योंकि अगला साल सीट बहुत रह गया था, बच गया था, सरकार नहीं चाहती है कि सीट इस साल भी बचे। बट अब बच्चे बोले कि अब क्या होगा क्या नहीं होगा, because result तो आ गया है। तो देखो यार, अभी तक बस रिजल्ट आया है, ठीक, रिजल्ट का डेट हमें पता चल गया, चलो सेवन्थ ऑफ अगस्त। काउंसलिंग के बारे में कोई अपडेट अभी तक नहीं है।
तो झूठ मूठ का टेंशन लेके कुछ फ़ायदा है? कुछ नहीं है, कोई फ़ायदा है ही नहीं उसके बारे में सोच के। हमें क्या है, अभी प्रेजेंट सिनेरियो को देख कर काम करना है। अपने के अपने पास रिजल्ट का डेट आ चुका है तो अपना काम यही है कि रिजल्ट को देखना, उसके बाद अपना डॉक्यूमेंट्स रेडी रखना, बाकी सरकार के ऊपर छोड़ दो। ऐसा नहीं कि उनको कोई फिक्र नहीं है, वो भी निकालेंगे, वो भी जानते हैं, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे भैया मेरा टी डब्ल्यू बन नहीं रहा है, भैया मेरा डोमिसाइल बन नहीं रहा है, कैसे करें? तो थोड़ा जाके बात करो, ऑफिशियली बात करो, सब कोई है ना, कोई टेंशन की बात नहीं, वो खुद बोल देंगे हाँ आप अभी मत आइए, कुछ दिन बाद आइए, ठीक है। ऐसा नहीं, उनको भी पता है ये चीज़ हो रहा है तो बच्चे आएंगे, सबको पता रहता है, ये कोई नया बात नहीं है, हर साल होता है। इस साल कोविड के चलते थोड़ा सा लेट हुआ है, तो ऐसा नहीं कि कोई ऑफिशियल्स आपके बात नहीं मानेंगे, कम से कम उनसे कंसल्ट करो जाके, कम से कम जिसका नहीं बन रहा है। और नहीं देखे हो तो वीडियो को देख लेना, डॉक्यूमेंट्स वाला क्लियर हो जाएगा सारा Performa. तो आज का वीडियो में डिस्कस करेंगे जेई मेन वाला जो मैंने बोला। तो बच सबको ये प्रॉब्लम था कि भैया जेई मेन कोई कॉलेज है कि नहीं वेस्ट बंगाल में, जो गवर्नमेंट है कोई कि नहीं, जो जेई मेन लेता है, जो जेई मेन का मार्क्स के अकॉर्डिंग सीट लेता है। बिकॉज तो बोला तो ये जाता है कि टेन परसेंट सीट तो जेई मेन के लिए रिजर्व रहना चाहिए, बट यहाँ पे मेनली बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेज में मिलता ही नहीं है, तो कोई है कि नहीं। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया है सारा। पहला नंबर तो I S T Shibpur है, ये तो हाई लेवल का है, अच्छा रैंक आएगा जेई में तभी हो सकता है, इसकी बात हटो। एन आई टी दुर्गापुर का भी बात हटाओ, क्योंकि ये सब तो जेई मेन से मिलता है, ये सबको पता है मैक्सिमम, ठीक है। एक नया कॉलेज है ट्रिपल आई टी कल्याणी, इसके बारे में बहुत कोई नहीं सुना हो क्योंकि ये नया नया खुला है, ठीक है। ये भी नॉन प्रॉफिटेबल है ट्रिपल आई टी कल्याणी, जो fifteen is to thirty five is to fifteen का रेशियो में है। ये fifteen is to thirty five ये पूरा गवर्नमेंट आप समझ सकते हो ये वाला पार्ट, और ये पार्ट आपका प्राइवेटली है, तो ये भी बहुत अच्छा है जेई मेन के थ्रू जाने के लिए। अब आते हैं Ghani Khan Chowdhury institute of engineering and technology. ये जो कॉलेज है ये आपका डब्ल्यू बी जे ई में भी है और जेई मेन का मार्क्स भी लेता है, दोनों लेता है। ये गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है, तो टेंशन की बात नहीं है। आपको ये लिस्ट मिल जाएगा डब्ल्यू बी जे का साइट में भी ऑफिशियल वाला। बी सी के भी विधान चंद्र कृषि विश्वविद्यालय भी लेता है एग्रीकल्चर के लिए बीटेक, ठीक है, जेई मेन से, ठीक। R C C I T, R C C institute of means information technology जो है ये भी लेता है, ये डब्ल्यू बी जे ई से भी लेता है और जेई मेन से भी लेता है। लेकिन ये क्या है, सेल्फ फाइनेंस्ड है, याद रखना, थोड़ा सा फीस में ज़्यादा रहता है, ये गवर्नमेंट तो है लेकिन ये क्या है, सेल्फ फाइनेंस्ड, ठीक। एन पी टी आई है, national power training institute Durgapur, D G P means Durgapur, ये सिर्फ जेई मेन से लेता है, ये डब्ल्यू बी जे ई में नहीं है। जो आपको डबल टिक मिलेगा वही सारे डब्ल्यू बी जे ई में। Murshidabad college of engineering technology, ये भी डब्ल्यू बी जे ई में है और जेई मेन में भी है। तो ये सब कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, ये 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 और ये, ये सारे जो है मेनली आपको क्या जेईई मेन के थ्रू आराम से मिलेगा। प्लस जितना भी प्राइवेट है, टॉप टेन प्राइवेट का वीडियो मैंने बना के रखा है वेस्ट बंगाल के लिए, वहाँ पर जितना भी प्राइवेट है सबका जेईई मेन रैंक भी मैंने बताया कट ऑफ का, तो देख लेना अगर नहीं देखे हो तो वहाँ वो सब और ये सब आप जेईई मेन के थ्रू जा सकते हो। तो टेंशन की बात नहीं होगी जिसका जेईई मेन वाला प्रॉब्लम था कि भैया जेईई मेन से होगा कि नहीं होगा, बिकॉज प्राइवेट तो सबको पता, सबको ये लगता है गवर्नमेंट होता ही नहीं है जेईई मेन से, लेकिन ऐसा नहीं है। कल्याणी वगैरह नहीं होता है क्योंकि वो सिर्फ डब्ल्यू बी जे ई से लेते हैं, जादवपुर का भी वही हालत है, लेकिन ये सब है ठीक। अब थोड़ा आ जाओ इम्पोर्टेंट बात काउंसलिंग से रिलेटेड। अब बात करते हैं यार काउंसलिंग से रिलेटेड, ठीक है। काउंसलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बच्चा लोग सबको बहुत कन्फ्यूजन है, क्या है कि मैं वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता हूँ, मैं अदर स्टेट से बिलोंग करता हूँ, मैंने जेई भी दिया है, मैंने वेबजी भी दिया है, बहुत सारा सब सिनेरियो को देख कर के मैंने तीन टाइप्स के कैटेगरी में बांटा है स्टूडेंट्स को, कैटेगरी वन टू थ्री। वन कैटेगरी उसके लिए जिन्होंने सिर्फ जेईई मेन दिया है, सेकंड कैटेगरी उसके लिए जिन्होंने सिर्फ डब्ल्यू बी जे ई दिया है, थर्ड कैटेगरी उसके लिए जो जेईई मेन और वेबजी दोनों दिए हैं। इसके हिसाब से एक कैंडिडेट या तो वेस्ट बंगाल से बिलोंग कर सकता है या तो अदर स्टेट से बिलोंग करेगा, यही दो सिनेरियो है। तो ये आपको लिस्ट दिख रहा होगा, यहाँ पे कुछ देखना, यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है लिस्ट प्रेफरेंस, ये अभी डिस्कस करते हैं। तो ये आपको लिस्ट तो दिख गया होगा, सारा कुछ लिस्ट मैंने बनाया है, सब तो पता है आपको कि ये सारे जेईई मेन के कॉलेजेस हैं जब जेईई मेन से जा सकते हैं। ये तो परफेक्टली सिर्फ जेईई मेन के हैं, और जो ब्लू टिक वाले हैं वो डब्ल्यू बी जे ई के भी हैं, वहाँ से भी मिलेगा। अब देखो जो जिन्होंने डब्ल्यू वेस्ट बंगाल में बिलोंग करते हैं, जिन्होंने जेईई मेन सिर्फ दिया है, सिर्फ जेईई मेन दिया है, तो वो लिस्ट के सारे कॉलेजेस को कर सकते हैं आराम से। प्लस प्रेफरेंस भी मिलेगा, preference in the sense N I T, I S T Shibpur, ये दोनों में, क्योंकि ये सब में फिफ्टी परसेंट जो है वो आपका होम स्टेट के लिए रिजर्व रहता है, आपको पता होगा, है ना। सो ये आपको मेरे ट्रिपल आई टी में ऐसा नहीं होता है, बस ये दोनों में तो ये एक प्रेफरेंस मिलेगा एक्स्ट्रा। अदर वालों को ये प्रेफरेंस नहीं मिलेगा, बस बाकी सारा ये जो सिनेरियो है सब मिलेगा जिन्होंने सिर्फ जेईई मेन दिया है, ठीक। दूसरे वाले में आते हैं जिन्होंने डब्ल्यू बी जे ई दिया है, तो जो वेस्ट बंगाल के हैं उन्होंने जो डब्ल्यू बी जे ई दिया है, तो वेस्ट बंगाल भी डब्ल्यू बी जे ई भी, तो वो सारे जो डब्ल्यू बी जे ई के अंदर कॉलेजेस आते हैं, जितना भी प्राइवेट बोलो, सेल्फ फाइनेंस्ड बोलो, गवर्नमेंट बोलो, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ बोलो, सब में आराम से पार्ट ले सकते हैं, कोई टेंशन की बात नहीं है। प्रॉब्लम आता है अदर स्टेट वाले, अदर स्टेट वाले जिन्होंने डब्ल्यू बी जे ई सिर्फ दिया है, वो क्या कर सकते हैं, वो प्राइवेट जितने भी टॉप प्राइवेट है सब में पार्ट ले सकते हैं आराम से। प्लस जे यू जादवपुर यूनिवर्सिटी में तो पार्ट ले सकते हैं, बट यहाँ पे टेन परसेंट ही उनको प्रेफरेंस मिलेगा, याद रखने का बात है, ठीक है।
कुछ यूनिवर्सिटीज़ और है कलकत्ता वगैरह, लेकिन वहाँ पे होना ना होना बराबर है, तो आप जे यू ही मान के चलो, प्लस जितना प्राइवेट है। गवर्नमेंट में आपको कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। डब्ल्यू जी के थ्रू गवर्नमेंट में नहीं हो सकता क्योंकि गवर्नमेंट सिर्फ स्टेट के लिए रिजर्व है। Clear. Third will be JEE plus W B J E, जिन्होंने जेई मेन भी दिया और डब्ल्यू बी जे ई भी दिया है, वैसे कैंडिडेट्स भी हैं। वो या तो वेस्ट बंगाल से बिलोंग करेंगे या तो अदर स्टेट से बिलोंग करेंगे। तो जिन्होंने दोनों दिया है प्लस वेस्ट बंगाल से भी बिलोंग करते हैं तो उनका तो मज़ा ही मज़ा है। वो सारे डब्ल्यू बी जे के कॉलेजेस प्लस लिस्ट के जितने भी कॉलेजेस प्लस रेफरेंस वाले जो 50% कोटा है, ये सबको लेते हुए ये सब में एप्लीकेबल है। अदर वालों का क्या होगा, J U same to same J U मिलेगा प्लस लिस्ट वाले सब मिलेंगे, ठीक है, कि उन्होंने वेबजी भी दिया तो वेबजी का भी उनको मिलेगा प्लस लिस्ट वाले भी मिलेंगे। और यहाँ पे प्राइवेट भी लिख लो, प्राइवेट वाले भी सब जितने भी प्राइवेट कॉलेज है वेस्ट बंगाल में सब उनको मिल सकता है आराम से। तो आई होप सबका क्लियर हो गया हो क्या क्या वो पार्ट ले सकते हैं, क्या क्या उनके हाथ में है, क्या क्या कॉलेजेस वो ऑप्ट कर सकते हैं। Performa की बात कर लेते क्लियर कट कि जो वेस्ट बंगाल के हैं उन्हें ही सिर्फ Performa बनाना है। Performa मीन्स डोमिसाइल का Performa, टी एफ डब्ल्यू का अगर एप्लीकेबल है, और कास्ट का। कास्ट का मतलब ये मत समझना कि कुछ नया बनाना हो। आप किसी भी स्टेट में होते हो सबका आपका कास्ट सर्टिफिकेट होता है, ओबीसी का अलग, एससी का अलग, पीडब्ल्यूडी का अलग, वही चलेगा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वेरस अदर स्टेट वाले को, जो अदर स्टेट के, उनको कोई Performa की ज़रूरत नहीं है, कोई Performa की ज़रूरत नहीं है। और अगर वो अपने स्टेट में कुछ कास्ट में बिलोंग करते हैं तो इसमें वो कास्ट नहीं एप्लीकेबल होगा, क्योंकि वो अदर स्टेट के तो उनका ऑटोमेटिकली वो जनरल में गिनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अपने स्टेट में वो एससी पे है, लेकिन इसमें डब्ल्यू बी जे में उनका एससी वैलिड नहीं होगा क्योंकि वो वेस्ट बंगाल के कैंडिडेट नहीं है। क्लियर? सो ये वही कॉलेजेस में जा सकते हैं जिसमें सिर्फ डोमिसाइल जो होगा वो एप्लीकेबल नहीं होगा, जैसे कि जेयू में जो 10% कोटा प्लस प्राइवेट वाले जितने हैं। क्लियर है? टेंशन लेके कुछ फ़ायदा नहीं है यार, क्योंकि काउंसलिंग तो अभी शुरू हुआ नहीं है, काउंसलिंग का कोई अपडेट भी नहीं आया है। अपडेट आएगा इस चैनल पे मिलेगा, क्लियरली बताएंगे। और टेंशन मतलब मॉक काउंसलिंग पहले बोर्ड स्टार्ट करेगी, ठीक है। मॉक काउंसलिंग हर साल होता है, वो होगा क्योंकि आपको क्लियर हो जाएगा कि हाँ काउंसलिंग कैसे करना है, क्या क्या स्टेप्स को फॉलो करना है, कि बाद में आपको जाके गलती ना हो, इसलिए बोर्ड हर साल कराती है मॉक काउंसलिंग। उसका अपडेट भी इस चैनल पे मिल जाएगा, पूरा प्रोसेस अच्छा से फिर मिल जाएगा, ठीक है। मुझे पता है काउंसलिंग कैसे होता है, बस मैं बता किस लिए नहीं रहा हूँ, मैंने बताया ना, हो सकता है चेंजेस आ जाए कुछ, इसलिए वेट कर लेते हैं, थोड़ा ऑफिशियली आए तब बताएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही गाइस, वीडियो पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना याद से। Thanks for watching, चलो मिलते हैं अगले वीडियो में।